तो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Informate Education में। सो गाइस, मेरा नाम है रोहित प्रजापति और आज हम बात करने जा रहे हैं अबाउट innovation के बारे में। देखो, innovation बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे आप, आप एक इंडस्ट्री में हैं, चाहे आप एक एम्प्लॉय हैं, चाहे आप खुद का अपना बिजनेस करना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, तो innovation बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था क्रिएटिविटी के बारे में। क्रिएटिविटी और innovation में थोड़ा बहुत डिफरेंस है। क्रिएटिविटी में एकदम नई चीज़ बनाई जाती है और innovation में क्या किया जाता है कि जो पहले से एग्जिस्टिंग चीज़ है उसमें innovation की जाती है कि उसको कैसे बेहतर बनाया जाए। इसके ऊपर थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे। इससे पहले ये मैं बता दूं कि ये जो वीडियो है ये एंटरप्रेन्योरशिप वाली हमारी जो सीरीज चल रही है उसमें है, तो ठीक है, अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड चीज़ों में इंटरेस्टेड हैं तो काफ़ी अच्छी आपको नॉलेज मिलेगी। पूरी की पूरी प्लेलिस्ट हम बना रहे हैं। अगर आप ये वीडियो काफ़ी लेट देख रहे हो तो पूरी प्लेलिस्ट आपके लिए अभी अवेलेबल है, और अभी आप वीडियो आज ही देख रहे हो तो अभी आने वाले टाइम में बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं, तो आप उन वीडियोस को भी देख लेना, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। और साथ साथ एक चीज़ बता दूं, एक जो बिजनेसमैन होता है ना उसको मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बनानी बहुत अच्छी आनी चाहिए। तो मार्केटिंग मैनेजमेंट के ऊपर भी हमारी एक पूरी पूरी प्लेलिस्ट है, लगभग तीस वीडियोज़ हैं, बहुत अच्छी नॉलेज है, देख लेना जरूर। अब बात करते हैं innovation क्या होता है। वैसे तो आपको समझा दिया मैंने कि क्रिएटिविटी जो होती है एकदम नए प्रोडक्ट के ऊपर फोकस किया जाता है, कुछ नया ही खोजा जाता है। लेकिन innovation जो होता है ना उसमें काम किया जाता है जो पहले से एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट हैं उनको कैसे बेहतर बनाया जाए, उनको कैसे अच्छा बनाया जाए और कम से कम वैल्यू, कम से कम पैसे में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट तैयार किया जाए या ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी सर्विस प्रोवाइड कराई जाए। ये होता है innovation. Innovation innovation is upgrading और creating something new better than what we have right now. जो नया बनाना होता है लेकिन जो पहला है ना उससे और अच्छा बेहतर बनाना होता है, ठीक है। तो एग्जिस्टिंग वर्क, एग्जिस्टिंग जो चीज़ होती है उस पर वर्क होता है, ये होता है innovation. अब इसमें कई टाइप्स होते हैं। टाइप्स जैसे कि like types of innovation, like product innovation, process innovation, system innovation, technology innovation, ये चार टाइप्स होते हैं। और भी कई टाइप्स होते हैं, लेकिन थोड़ा मैंने आपको बेसिक एग्जाम्पल के तौर पे समझाने के लिए ये चार टाइप्स रखे हैं। अब इसमें बात करते हैं देखिए प्रोडक्ट innovation के ऊपर। तो प्रोडक्ट innovation जो होता है इसमें प्रोडक्ट जो पहले से आपका है ना उसके ऊपर फोकस किया जाता है कि उसको कैसे बेहतर बनाया जाए। एक एग्जांपल लेते हैं स्मार्टफोन कंपनीज का। स्मार्टफोन कंपनीज होती हैं जो आज से तीन साल पहले आप जो दस हज़ार रुपये में एक फ़ोन खरीद सकते हो, आज वो दस हज़ार रुपये में आप उससे बेहतर उसी क्वालिटी, मतलब कंपनी सेम कंपनी होगी लेकिन उससे बेहतर उसने फ़ोन प्रोवाइड कराए आपको। फ़ोन का मेन शुरुआत में बेसिक काम क्या होता था, कॉलिंग करना। लेकिन आज के टाइम में दस हज़ार रुपये में जो पहले तीन साल पहले आप जो फ़ोन खरीद सकते थे, आज वो फ़ोन उससे बहुत अच्छा, उससे अच्छे फीचर्स के साथ मिल रहा है आपको और कम दाम पे भी मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें इसमें आ जाता है। फिर थोड़ा क्लीन करो थोड़ा, इसमें आ जाता है प्रोसेस innovation. एक प्रोसेस innovation में क्या होता है कि एक जो प्रोसेस पूरा बनाया होता है किसी चीज़ में, देखिए ये फूड इंडस्ट्री में ना बहुत अच्छे से ये प्रोसेस पे वर्क किया जाता है। स्पेशली जैसे कि आप बर्गर खाने जाते होंगे, बड़े-बड़े जो नाम है, आप लोगों को मैं नाम नहीं लूँगा, उनकी मार्केटिंग हो जाएगी एक तरह से। तो बड़े बड़े जो बर्गर्स बर्गर्स ऑफिस हैं, बर्गर बर्गर्स के आउटलेट्स हैं जो, है ना, या फिर पिज़्ज़ाज वगैरह खाने जाते हो तो उनका एक पूरा पूरा प्रोसेस डेवलप्ड होता है कि जो उसका ब्रेड लगना है वो कैसा डिज़ाइन, उसमें क्या कितना मैदा मिलाना है, कितना नमक या फिर कितने अलग तरीके से उसको तैयार करना है, वो एक प्रोसेस बनाया होता है उनका। तो वो लोग क्या करते हैं, उस प्रोसेस में innovation करते हैं, है ना, पूरा पूरा सिस्टम में innovation करते हैं। ऐसे ही जो कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती हैं, उनकी जो असेंबली लाइन होती है, वो एक पूरा प्रोसेस होता है कि शुरुआत से कैसे उसको डिज़ाइन करना है। अब उस प्रोसेस में innovation करना, उस प्रोसेस को और अच्छे तरीके से, और बेहतर तरीके से, और फास्ट तरीके से करना ही प्रोसेस innovation कहलाता है। अब अगला जाता है system innovation. System innovation, process innovation आपको लगेगा लगभग सेम है, लेकिन दोनों में फ़र्क है। क्या फ़र्क है कि सिस्टम innovation जो होता है ना, जैसे कि कार कंपनी है कोई, तो कार जो बना रही है ना, कार सिर्फ कार जो बना रही है, तो कार में जो इंजन है, अब इंजन में उन लोगों ने कुछ अपग्रेडेशन कर दिया है, तो जो इंडल इंजन लगेगा ना वो अपग्रेडेड है, वो इंजन में उन लोगों ने innovation किया है, तो वो पूरे के पूरे सिस्टम को इनोवेट कर देता है, तो उसे कहते हैं हम सिस्टम innovation. अब इसमें आ जाता है टेक्नोलॉजी innovation. तो टेक्नोलॉजी innovation क्या होता है, नाम से आप समझ सकते हैं कि जो टेक्नोलॉजी होती है उस चीज़ से रिलेटेड innovation, ठीक है। बहुत सारी टेक्नोलॉजी होती है, पहले के टाइम में अलग तरीके से टेक्नोलॉजी वर्क करती थी, आज के टाइम में और आने वाले टाइम में धीरे धीरे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ रहा है। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी और अपग्रेडेशन होगा, ठीक है। इंटरनेट को अलग तरीके से यूज़ किया जाता था, अब इंटरनेट धीरे धीरे और अलग तरीके से यूज़ हो रहा है। तो ये जो टेक्नोलॉजिकल चीज़ें होती हैं ना, इसमें innovation करना, ठीक है। जो अलग अलग चिपसेट होती हैं, अलग अलग कंपनीज़ के चिप्स होते हैं, पहले जो जो चिप सस्ते जितने में मिलता था वो उतने में मतलब उतनी परफॉर्मेंस देता था, आज के टाइम में उतने में सस्ते में ही चिप और ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस देता है। तो ये सारी चीज़ें हैं types of innovation में। अब आगे बात करते हैं innovation प्रोसेस। आप खुद कैसे एक अच्छे से innovation कर सकते हैं। मान लो आप कल को कंपनी खुद का अपना तैयार करते हैं या फिर चाहते हैं कि कुछ नया मैं क्रिएट करूं, तो आप कैसे उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, खुद से कैसे सीख सकते हैं। देखिए तीन स्टेप हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, ये तीनों को अच्छे से समझना। तो पहला है देखो अंडरस्टैंड प्रॉब्लम्स। सबसे पहले हमको समझना होता है कि प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम को खोजो और उसको समझो कि वो है क्या, दिक्कत क्या है। उसको समझने के लिए क्या करना होगा आपको, कलेक्ट इन्फॉर्मेशन। उस प्रॉब्लम से रिलेटेड जो भी सारी इन्फॉर्मेशन है वो सारी इन्फॉर्मेशन आप कलेक्ट कीजिए, अच्छे से समझिए कि हाँ ये फंडा पूरा का पूरा क्या है, उससे आपको काफ़ी सारी चीज़ समझ आएंगी कि वो वर्क कैसे करता है। उसके बाद क्लियरली आइडेंटिफाई दी प्रॉब्लम। उसके बाद पूरा का पूरा आपको आइडेंटिफाई करना है कि हाँ बेसिक मेन फीचर क्या है जिस पे मेरे को वर्क करना है, उसके कारण एक नया प्रोडक्ट तैयार होगा। अब वो हो गया पहला, आपने समझ लिया प्रॉब्लम क्या है, अच्छे से उसको एनालाइज कर लिया, इन्फॉर्मेशन वगैरह कलेक्ट करके। सेकंड आता है थिंकिंग अबाउट सॉल्यूशन। अब आपको सॉल्यूशंस के ऊपर फोकस करना है, find some new ideas, new ideas के ऊपर फोकस करना है। यहाँ पर आपकी काफ़ी सारी चीज़ें पे वर्क होगा, नए नए तरीके से उसको बना के देखोगे, नए नए तरीके से उसको करके देखोगे, बहुत सारी उस पर इन्फॉर्मेशन वर्क होगी, बहुत सारी रिसर्च होगी, तो वो सारा आ जाता है एक नया सॉल्यूशन और एक नए आइडिया को खोजने में काम लग जाता है।
अब आ जाता है इसमें तीसरा पॉइंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। जब मान लो आपने नया आइडिया तो खोज दिया, लेकिन आइडिया को अच्छे से अपग्रेड करके उसको पूरा इंप्लीमेंट करने का काम ही तीसरा स्टेप है, जैसे कि है take actions and implement the solution. जो आपने आइडिया खोजा है या जो सॉल्यूशन बनाया है उसको अच्छे से इंप्लीमेंट करने के लिए आपको एक पूरा का पूरा रोड मैप तैयार करना पड़ेगा। स्पेशली जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती है उनमें एक रोड मैप बनाना पड़ता है, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं, तो अच्छे से उसको इंप्लीमेंट करने के लिए एक पूरा रोड मैप बनाना होता है। अगर छोटी ऑर्गेनाइजेशन है, छोटा आपका कोई कंपनी है, तो आप उसमें क्या कर सकते हो कि बेसिक एक सिंपल सा एक स्ट्रक्चर तैयार कर सकते हो, उसके ऊपर वर्क कर सकते हो। लेकिन जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है उसमें बहुत सारी चीज़ों पर वर्क करना होता है, तो एक आपको रोड मैप बनाना होता है कि हाँ हमको इस चीज़ से लेके इस चीज़ पे वर्क करना है, ठीक है। तो उसके हिसाब से स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें करिए, अच्छे से पूरा का पूरा सिस्टम तैयार कीजिए, कैसे कैसे आपको इंप्लीमेंट करना है, कैसे पूरा का पूरा नया प्रोडक्ट तैयार करना है। ये एक अच्छा तरीका होता है जो कि innovation को बनाने का, मतलब इनोवेट करने का तरीका होता है और उसको अच्छे से नए प्रोडक्ट के रूप में बनाने का होता है। तो आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा, समझने को मिला होगा, है ना। अगर जानकारी मिली हो, अच्छा कुछ समझने को मिला हो तो लाइक कर सकते हैं इस वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मेरे पेरेंट्स भी ये सारी चीज़ें देखें तो आप अपने पेरेंट्स के लोगों को, अपने पेरेंट्स को शेयर कर सकते हैं। अगर कोई पेरेंट्स इसको देख रहा है तो अपने बच्चों के साथ शेयर कीजिए, उनको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी। और आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो ऐसी ही बहुत सारी इन्फॉर्मेशन वीडियोस के लिए। तो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।